आज हम बात करते हैं Wave Mechanics के बारे में। तो हम बेसिक्स देखेंगे Wave Mechanics का, कहाँ से आया Wave Mechanics. लेकिन उसको समझने से पहले हमको quantummechanics और क्लासिकल मैकेनिक्स समझना पड़ेगा। देखिए, सबसे पहले आता है क्लासिकल मैकेनिक्स। क्लासिकल मैकेनिक्स में सबसे पहले आते हैं एरिस्टोटल। आपने नाम तो सुना ही होगा एरिस्टोटल का। तो उन्होंने सबसे पहले क्या कहा था? उन्होंने सबसे पहले यह कहा था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो अगर गिर रहा है तो उसकी जो स्पीड है वो मास के ऊपर डिपेंडेंट है, यानी कि मास जितना ज़्यादा उतनी स्पीड ज़्यादा। लेकिन आपको पता है गैलीलियो ने उसको गलत साबित किया। गैलीलियो ने यह कहा कि अगर कोई ऑब्जेक्ट गिर रहा है, यानी कि फॉलिंग ऑब्जेक्ट है, तो उसकी जो स्पीड है वो मास के ऊपर डिपेंडेंट ही नहीं है, वो तो एयर फ्रिक्शन जो है उसकी वजह से क्या हो रहा है, स्पीड कम हो रही है। उसके बाद आता है सर आइजैक न्यूटन। अब देखिए, ये जो पीरियड है वो सबसे, अब मान लीजिए कि सुवर्ण काल है फिजिक्स का। इस दौर में सेवनटीन सेंचुरी में सर आइजैक न्यूटन ने न्यूटन के तीन लॉज दिए। इनमें उन्होंने इनर्शिया के बारे में समझाया। इसके अलावा फोर्स का जो रिलेशन है मास के साथ, यानी कि F is equal to M A, force का रिलेशन मास और फिर एक्सेलरेशन दोनों के साथ समझाया। इसके अलावा उन्होंने ग्रेविटी समझाई और यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन भी समझाया। ये जो सारा है उसको न्यूटनियन मैकेनिक्स भी कहा जाता है। है तो वो क्लासिकल मैकेनिक्स ही, लेकिन उसको न्यूटोनियन मैकेनिक्स भी कहा जाता है। लेकिन ये जो न्यूटोनियन मैकेनिक्स है या फिर क्लासिकल मैकेनिक्स आपका है, वो जो छोटे पार्टिकल्स हैं उस पर वर्क नहीं करता। यानी कि एटॉम्स और सब एटॉमिक पार्टिकल्स, मान लीजिए इलेक्ट्रॉन की बात मैं कर रहा हूं, तो इलेक्ट्रॉन पे ये, ये जो क्लासिकल फिजिक्स के जो रूल्स हैं जो न्यूटन ने दिए थे वो इन पे वर्क नहीं करते। वो सिर्फ किस पे वर्क करते हैं? क्लासिकल मैकेनिक्स में ही वर्क करते हैं। यानी कि जो बड़े ऑब्जेक्ट है उन पे ही ये वर्क करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स पे ये वर्क नहीं करते। इसी तरह जो quantummechanics के जो, यानी कि छोटे पा-, छोटे पार्टिकल्स जो है उनके जो लॉज है वो क्लासिकल मैकेनिक्स में वर्क नहीं करते। यानी कि ये दोनों एक दूसरे से काफी अलग है, आप ऐसा मान लीजिए। यहाँ पर दो वर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक। मैक्रोस्कोपिक यानी कि बड़ी चीजें, इसका मतलब क्लासिकल मैकेनिक्स, माइक्रोस्कोपिक यानी कि quantummechanics. अब देखिए, क्लासिकल मैकेनिक्स की थियरी तो सबसे पहले थी, एरिस्टोटल के ज़माने से थी, लेकिन ये जो quantummechanics है वो रिसेंट है, नाइनटीन सेंचुरी से ये स्टार्ट हुई है। जैसा कि मैंने कहा कि जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स जो है वो क्लासिकल मैकेनिक्स का पालन नहीं करते। इसके अलावा जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स जो है उनकी एनर्जी, मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम वो सब डिफरेंट होता है क्लासिकल मैकेनिक्स। क्लासिकल मैकेनिक्स में आप जब मोशन को डिस्क्राइब करते हैं वो quantummechanics में उस प्रकार से नहीं होता। इस वजह से क्या हुआ, एक नए फिजिक्स की डेवलपमेंट हुई नाइनटीन ट्वेंटीज़ में। अब देखें उसको हम क्या कहते हैं, quantummechanics कहते हैं। तो सबसे पहले उन उस quantummechanics में सबसे पहले आते हैं लुइस डी ब्रोगली। उन्होंने सबसे पहले क्या कहा कि जो छोटे एटम्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स मान लीजिए, तो उनके दो स्वरूप होते हैं, एक होता है वेव और दूसरा होता है पार्टिकल। यानी कि एक ही चीज के दो स्वरूप। ये सिर्फ किसमें पॉसिबल होता है, सब एटॉमिक पार्टिकल्स में ही पॉसिबल होता है, यानी कि क्वांटम केमिस्ट्री में ही, quantummechanics में ही पॉसिबल होता है। बड़ी चीजों में ये आप देख नहीं सकते। हालांकि बड़ी चीजों में भी दो ही स्वरूप होते हैं, वेव भी होता है और पार्टिकल होता है, लेकिन वो साइज उतनी बड़ी है इसलिए हम वेव नहीं देख सकते। उसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले ये डी ब्रोगली था, आए थे, उन्होंने सबसे भी हम ऐसा कह सकते हैं कि बेस क्लियर किया और उन्होंने इक्वेशन भी दिया, lambda is equal to H upon M V. उसके बाद आते हैं वर्नर हाइजेनबर्ग। 1927 में उन्होंने हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल दिया। उन्होंने ये बताया कि या तो हम कोई पार्टिकल की वेलोसिटी बता सकते हैं या फिर उसकी पोजीशन बता सकते हैं, दोनों चीज़ हम एक साथ बता नहीं सकते, दिखा नहीं सकते। तो ये थे हाइजेनबर्ग। इनकी थियरी का भी कई कई बड़े साइंटिस्टों ने विरोध किया था। उन्होंने ऐसा कहा था कि ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर मान लीजिए कोई प्लेन हवा में उड़ रहा है तो उसकी वेलोसिटी और पोजीशन हम आसानी से बता सकते हैं, लेकिन ये क्लासिकल मैकेनिक्स में काम करता है। छोटे जो एटम्स है, छोटे पार्टिकल्स हैं, इलेक्ट्रॉन है मान लीजिए, तो उसमें ये वर्क नहीं करता।
यानी कि जो हाइजनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है वो quantummechanics में ही है, क्लासिकल मैकेनिक्स में ये वर्क नहीं करता। और ताबूत में जो आखिरी कील है वो ठोकी 1926 में इरविन श्रोडिंजर ने। उन्होंने जो एक नया मैकेनिक्स ढूंढा और उसको कहा गया श्रोडिंगर्स Wave Mechanics. ये रहे श्रोडिंगर्स, ऑस्ट्रिया से ताल्लुक रखते थे। उनका एक फेमस एक्सपेरिमेंट भी था श्रोडिंगर्स कैट का। उन्होंने क्या किया, एक बॉक्स लिया और बॉक्स में उन्होंने कैट रख दी, साथ में रेडियोटिक, रेडियो एक्टिव केमिकल भी रख दिया। और उन्होंने ऐसा सोचा कि अगर केमिकल गिर गया तो कैट 50% चांसेस है कि अलाइव होगी, यानी कि जिंदा होगी, और 50% चांसेस है कि वो मर जाएगी। तो उन्होंने ये देखा कि जब तक मैं ये बॉक्स को खोलूँ ना, जब तक मैं बॉक्स को अगर खोलता नहीं तब तक कैट 50% जिंदा है और 50% मर चुकी है। यानी कि इसको हम बोलते हैं क्वांटम सुपर इम्पोजिशन, यानी कि दोनों पॉसिबिलिटी है, कैट जिंदा भी है और मर चुकी है। कब तक? जब तक हमने बॉक्स को खोला नहीं। जैसे ही हम बॉक्स खोल, खोलेंगे तब क्या हो जाएगा, सारी जो प्रोबेबिलिटीज है वो खत्म हो जाएगी, या तो कैट जिंदा होगी या तो फिर मरी चुक-, म-, मर चुकी होगी। तो ये थॉट एक्सपेरिमेंट था, यानी कि ये बड़ी चीज़ों में वर्क नहीं करता, लेकिन छोटी चीज़ों में जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स है उस पर ये वर्क करता है। यानी कि अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन है कैट की जगह, तो उस पर ये वर्क करेगा, उसको हम कहते हैं क्वांटम सुपर इम्पोजिशन। अब देखें, इसके अलावा हाइजेनबर्ग ने क्या डेवलप किया था, quantummechanics डेवलप किया था। लेकिन quantummechanics में क्या है, मैट्रिक्स और कैलकुलस का यूज होता है। हमारे लिए केमिस्ट्री में ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको मैट्रिक्स मैकेनिक्स भी कहा जाता है। लेकिन हमारे लिए जो उपयोगी है वो है Wave Mechanics. देखिए Wave Mechanics क्या है, देखिए Wave Mechanics साइंस की ब्रांच है जो मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शन देती है, किसका, atomic and sub atomic particles in terms of wave characteristic. आपको पता है कि डी ब्रोगली ने कहा था कि कोई भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स है यानी कि इलेक्ट्रॉन है, उनके दो स्वरूप होते हैं, वेव और पार्टिकल। तो Wave Mechanics क्या करता है, ये जो वेव स्वरूप है उसका मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शन देता है, वेव को मैथमेटिकल फॉर्म में दर्शाया जाता है।
उसको कहा जाता है Wave Mechanics. यानी कि Wave Mechanics में हम पार्टिकल के जो दो रूप, दो स्वरूप है, वेव और पार्टिकल, उनमें से वेव स्वरूप ही हम एनालाइज करेंगे, उसके बारे में ही पढ़ेंगे और उसको हम क्या करेंगे, मैथमेटिकल फॉर्म में एक्सप्लेन करेंगे, इक्वेशन के साथ एक्सप्लेन करेंगे। तो ये है Wave Mechanics. यानी कि क्लासिकल मैकेनिक्स और quantummechanics से में जो quantummechanics है उसका जो वेव पार्ट है उसको हम क्या कहेंगे, Wave Mechanics कहेंगे।